नमस्कार, क्या हाल चाल है? सब ठीक हैं? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अपनों और अपने को ख्याल रखो और जब टाइम मिले तो स्वराज टाइम्स देखो। राजस्थान कांग्रेस में चल रही सियासी उठापटक के बीच अब कई और पार्टी एक्टिव है गई हैं। एक और मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को गुट है तो दूसरी ओर सचिन पायलट को गुट है। दोनों गुटन के बीच कांग्रेस अध्यक्ष के चुनाव से पहले मुख्यमंत्री पद को लेकर जबरदस्त खींचातान चल रही है। यही बीच अब बसपा भी राजस्थान में पूरी एक्टिव है चुकी है। वहीं मायावती के भतीजे आकाश आनंद बिल्कुल जोड़ तोड़ते लगे हुए हैं। आकाश आनंद ने कुछ बड़े फैसले के संकेत दिए हैं। दरअसल bsp राजस्थान में 2023 के विधानसभा चुनाव को लेकर तैयारी में लगी हुई है। यही बीच बसपा के राष्ट्रीय संयोजक आकाश आनंद ने सोमवार को एक बैठक करी है। यहाँ में उन्होंने संगठन को मजबूत करने के लइया पार्टी की राज्य इकाई के साथ बैठक करी है। यह संबंध में बसपा ने एक बयान जारी कर कही है कि बैठक में आनंद ने राज्य को दो जोन में विभाजित करो है। पहले जोन में 16 जिले हैं और दूसरे जोन में 17 जिले हैं। आकाश आनंद ने पार्टी अध्यक्ष मायावती के निर्देश पर राज्यसभा सदस्य रामजी गौतम और प्रदेश इकाई के प्रमुख भगवान सिंह बाबा को पहले जोन को जिम्मा सौंपा है। यह के अलावा बसपा नेता अशोक सिद्धार्थ, सुरेश आर्य और सीताराम मेघवाल को दूसरे जोन की जिम्मेदारी दी जाएगी। आकाश आनंद ने अनुशासनहीनता के लिए बसपा से निष्कासित करे गए 12 लोगों की वापसी की घोषणा करी है। वहीं यह बैठक से पहले ही आकाश आनंद ने कुछ बड़े फैसला लेने के संकेत दिए हैं। उन्होंने ट्वीट कर लिखो है कि राजस्थान में होने वाले विधानसभा चुनाव हमारे समाज के नहीं सिर्फ चुनाव नहीं बल्कि मान सम्मान और स्वाभिमान की लड़ाई है। उन्होंने अगले ट्वीट में लिखो है कि आज जयपुर में हूँ, पार्टी के पदाधिकारी इनके साथ अहम बैठक है। आज कुछ बड़े और निर्णायक फैसले होने वाले हैं, जल्द ही आप सबके साथ साझा करूंगा। या के बाद उन्होंने बैठक के दौरान लिए गए फैसले की भी जानकारी ट्वीट कर दी है। कैसी लगी? बढ़िया, काम सही चल रहा है ना? वहाँ कांग्रेस में अदला बदली चल रही है, लेकिन बसपा सुप्रीमो मायावती के दिशा निर्देश पे आकाश आनंद अपनी कार्रवाई में लगातार लगे हुए हैं और वहाँ पे अच्छे रिजल्ट आने की उम्मीद है और ऐसे रिजल्ट आने की उम्मीद है आने वाले election में कि बिगर बसपा के सहयोग के काय की भी कोई सरकार नहीं बनेगी। अहम भूमिका होगी बसपा की, अहम भूमिका होगी, ये उद्देश्य है। बाकी खबर कैसी लग रही है? अच्छी लग रही है तो ठोको ठोको ठोको, दूर दूर तक पहुंचाओ और नई वीडियो में बहुत जल्दी फिर दोबारा हाजिर होंगे। जब तक के नहीं देसी देख बिगर ब्रेक बगैर लाग लपेट, बिल्कुल देसी अंदाज। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।